नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी अचानक माँ से मिलने गांव पहुंची बेटे ने जब देखी माँ की ऐसी हालत। आशा है आपको आज की कहानी पसंद आएगी। मम्मी जी, आप यहाँ बैठी हैं? मैं कब से आपको आवाज़ लगा रही हूँ, क्या कान में रुई डाल रखी है? दो चार बुढ़िया मिलती नहीं कि जमघट लगाकर बैठ जाती हैं। इतना ही दुख दर्द बांटने का शौक है तो उनके घर क्यों नहीं चली जाती? है हिम्मत उनमें कि एक वक्त का खाना खिला दे आपको। खुद उन्हें सूखी रोटी मिलती होगी, आपको क्या खिलाएंगी? खाने के लिए तो यही दरवाजा दिखता है। कोकिला अपनी सास शांति जी से कहती हैं। बेचारी शांति जी उधर उधर देखी, धीरे से बोली, क्या हुआ बहू, कुछ काम था? मैंने बाहर झाड़ू भी लगा दिया, कपड़ों को भी सूखने के लिए दे दी हूँ। कमरे में अकेले बैठे बैठे उब गई थी तो यहाँ आकर बैठ गई। कोकिला बोली, देखो तो बोल तो ऐसे रही हैं जैसे पूरे घर की जिम्मेदारी इन्होंने उठा ली है। अगर वो काम हो गए थे तो इतना भी नहीं हुआ आपसे कि कम से कम कमरे की सफाई ही कर दें। पूरे दिन खाती रहती हैं और एक ही जगह बैठी रहती हैं, तभी तो आपको गैस बनता है। अब मेरा मुंह क्या देख रही हैं, मैं स्नान कर ली हूँ, आप भी नहा लीजिए और बाथरूम बहुत गंदा हो गया है, उसे भी साफ कर दीजिएगा। इतना कहकर कोकिला बिना बात सुने वहां से चली गई। शांति जी बोली, पर मैं तो सुबह ही स्नान कर लेती हूँ, अब बाथरूम साफ करूंगी तो फिर से दोबारा से स्नान करना पड़ेगा। ये हर रोज दो बार नहाने के चक्कर में मेरी कमर की हालत खराब हो गई है। इतना कहकर उन्होंने पहले कमरे की सफाई की, फिर बाथरूम साफ करने के लिए चली गई। थोड़ी देर में दरवाजे पर दस्तक हुई। कोकिला अपने कमरे में कान में ईयरफोन लगाकर आराम से गाने सुन रही थी। बाथरूम से शांति जी बोली, थोड़ा ठहर जाओ, बूढ़ी हड्डियों में अब इतनी ताकत नहीं है कि भाग सकूं। तभी उधर से आवाज आई, माँ आप बाथरूम की सफाई कर रही हैं? आज तक तो आपने कभी झाड़ू तक हाथ नहीं लगाया, अब ये सब आखिर घर के लोग हैं कहाँ? क्या इसी दिन के लिए भैया आपको अपने साथ रखना चाहते थे? शांति जी का छोटा बेटा राम बोला। बेटे को देखते ही शांति जी फूट फूट कर रोने लगी, मानो बहुत दिनों बाद कोई अपना मिला हो। बेटे ने माँ को गले से लगाया। माँ के पूरे कपड़े गीले थे। बेटे ने सहारा दिया और कमरे तक ले गया। माँ मैं थोड़ा भाभी से मिलकर आता हूँ, तब तक आप कपड़े बदल लीजिए। शांति जी बोली, बेटा उसे कुछ मत कहना, ये सब मैं अपनी मर्जी से कर रही हूँ। राम बोला, माँ आप कपड़े तो बदलिए। इतना कहकर वो कोकिला के कमरे की तरफ गया। भाभी, ओ भाभी। कोकिला राम को देखकर चौंक गई। राम ने कहा, इतना भी क्या आराम करना, आखिर आपको भी तो बुढ़ापे में अपने बेटे का लेटरिन बाथरूम ही साफ करना है। कोकिला बोली, अरे देवर जी आपका भाई, और ये क्या कह रहे हो? राम बोला, मेरे छोड़िए, आपने माँ की ऐसी क्या हालत कर दी है, आपको शर्म नहीं आई मेरी माँ से बाथरूम साफ करवाते हुए? कोकिला बोली, अरे देवर जी इतना क्यों भड़क रहे हैं, आराम से बैठकर चाय पानी पी लीजिए, फिर बातें करते हैं।
राम वहां से अपनी माँ के कमरे में चला गया। माँ बेटे के चेहरे को अपने हाथों में लेते हुए बोली, मेरे लाल, तुझे देखे हुए कितना समय हो गया और ये क्या तुमने आने की खबर तक नहीं दी? तभी कोकिला आई और बोली, मम्मी जी क्या सच में आपको भी नहीं पता था या फिर आपको पता था और आपने मुझे नहीं बताया? शांति जी कुछ कहती उससे पहले राम बोला, अच्छा हुआ मैंने पहले खबर नहीं दी, वरना सच्चाई कैसे पता चलती। अरे मेरी माँ इस घर की मालकिन थी, बाबूजी के रहते मजाल नहीं था कि मेरी माँ अपने हाथ में झाड़ू भी ले। आज बाबूजी की आत्मा कितना दुखी हो रही होगी। और माँ आप कब से ये काम करने लगी? अपनी तकलीफ कम से कम अपने बेटों को तो बताइए। क्या भैया को ये सब पता है? शांति जी बोली, बेटा घर का काम करने में क्या ही तकलीफ होगी। अब तुम गुस्सा थूक दो और ये बताओ, शिवानी बहू और बाबू कैसे हैं? राम बोला, माँ आपके ये हाथ हमें आशीर्वाद देने के लिए है, बाथरूम साफ करने के लिए नहीं। बाथरूम साफ करने के लिए तो हम हैं, और फिर हमारी कमाई किस काम की जब आपको ये सब काम करने पड़े। और आपकी बहू बिल्कुल ठीक है, वो पहले आपके पास ही आना चाहती थी, पर उसकी माँ की तबीयत बहुत ख़राब है। मैंने कहा पहले अपने मायके एक दो दिन रह लो, फिर आराम से माँ के साथ रहना। शांति जी बोली, बहुत अच्छा किया बेटा, अगर तुम दूसरे की माँ के दर्द को तुम महसूस करते हो, इसका मतलब मेरी परवरिश रंग लाई। राम ने तुरंत अपने भाई किशन को फ़ोन किया और अपने आने की खबर दी। आधे घंटे में ही किशन ऑफिस से आकर राम को गले लगाते हुए बोला, तुमने आने की खबर भी नहीं दी कि अचानक चले आए? राम कोकिला की तरफ देखते हुए बोला, अगर बताकर आता तो कुछ राज पर पर्दा हमेशा के लिए पड़ा ही रहता। शांति जी झट से बोली, अब दोनों भाई आ गए हो तो अच्छी अच्छी बातें करो, मैं तुम लोगों के लिए चाय बनाती हूँ। राम आश्चर्य से अपनी माँ की तरफ देखने लगा तो कोकिला झट से बोली, अरे मम्मी जी आप चाय कब बनाती हो जो आज बनाएंगी? मैं बनाती हूँ। इतना कहकर वो रसोई की तरफ चली गई। दोनों बेटों को अपने पास देखकर शांति जी के मन में सुकून मिल रहा था। रात को खाने पर जब सब एक साथ बैठे थे, शांति जी अपने कमरे में थी। राम ने इधर उधर देखा और बोला, माँ क्यों नहीं आई? तभी कोकिला का छोटा बेटा वीर बोला, दादी तो सबके खाने के बाद खाती हैं। राम बोला, ऐसा क्यों? वीर बोला, दादी को बर्तन भी तो धोना होता है। कोकिला झट से उसका मुंह बंद करते हुए बोली, ये लड़का कुछ भी बोलता है, चुपचाप से खाना खाओ, मैं दादी को बुलाकर लाती हूँ। कोकिला शांति जी के कमरे में गई और बोली, मम्मी जी जानती है ना बुढ़ापे में लोगों को कितनी परेशानियां होती हैं।
अगर आप अपने घर की छत के अंदर रहना चाहती हैं तो अपना मुंह बंद रखिएगा। चलिए और सबके साथ खाना खा लीजिए। शांति जी चुपचाप जाकर बेटे के साथ बैठ गई। रात में शांति जी जब लेटी थी, राम उनके पैर दबा रहा था। शांति जी की आंखों से आंसू बह रहे थे। राम बोला, माँ आखिर क्या बात है, आप बताती क्यों नहीं? शांति जी ने देखा कोकिला दरवाजे पर कान लगाए सुन रही थी, तो वो बोली, नहीं बेटा, ये खुशी के आंसू हैं, कितने दिनों बाद तुम्हें देखती हूँ। फिर वो माँ के पास ही सो गया। अगले दिन रोजाना की तरह शांति जी झाड़ू लेकर बाहर साफ करने लगी। झाड़ू की आवाज़ से राम उठकर बैठ गया और अपनी माँ के हाथ से झाड़ू लेकर बोला, माँ ये संजोग नहीं हो सकता, इसका मतलब आप रोजाना ये सब काम करती हैं। शांति जी बोली, नहीं बेटा, खाली बैठी थी तो सोची लगा देती हूँ। राम जोर से चिल्लाने लगा, भैया ओ भैया, भाभी बाहर निकलिए। किशन आंख मलते हुए बाहर आया और बोला, क्या शोर मचा रखा है राम? राम बोला, क्या आपको पहले से पता है कि माँ घर के काम करती हैं? किशन बोला, अपने घर के काम करने में क्या हर्ज है? राम बोला, आश्चर्य की बात है भैया, माँ की उम्र देखिए, क्या वो बाथरूम साफ करने या बाहर झाड़ू लगाने के लायक है? अरे जिस औरत से ठीक से चला नहीं जाता उससे आप लोग ये सब काम लेते हैं। माँ के आराम के लिए क्या आप एक काम वाली नहीं रख सकते? क्या फ़ायदा ऐसे बेटे का? किशन बोला, राम तुम कुछ ज़्यादा नहीं बोलने लगे हो और पैसे पेड़ पर नहीं आते। कल तुमने अपनी भाभी से भी बदतमीजी की और आज मुझसे कर रहे हो, और माँ को जब कोई दिक्कत नहीं तो तुम्हें क्या परेशानी है? राम बोला, शर्म नहीं आती अपनी माँ के लिए ये कहते हुए, और आपको पैसे की दिक्कत क्यों हो रही है, जबकि मैं ना तो ऊपर वाले कमरे का किराया लेता हूँ ना ही अनाज पानी घर का लेता हूँ, सब कुछ माँ की वजह से छोड़ रखा है, ऊपर से बाबूजी की पेंशन भी आती है। अरे इतने में तो माँ बिना बेटे बहू के भी आराम से रह सकती हैं। उधर से शांति जी की छोटी बहू अपने बेटे को गोद में लिए हुए आई और बोली, आखिर घर में क्या हो रहा है? आप लोगों की चिल्लाने की आवाज़ बाहर तक आ रही है। इतना कहते हुए उसने शांति जी के पैर छुए। शांति जी ने छोटे से पोते को गोद में लेते हुए कहा, बहू तुम्हें देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, तुम ही समझाओ राम को, कोई अपने बड़े भाई से ऐसे बात करता है? उस वक्त तो राम शांत हो गया और अपनी पत्नी बच्चे को लेकर अपने कमरे में चला गया। फिर उसने अपनी पत्नी को सारी बातें बताई। शिवानी बोली, ये तो गलत बात है मम्मी जी, बड़े तो हमेशा ये सिखाते हैं कि अन्याय करना गलत है तो अन्याय सहना भी गलत है। जब आपके साथ ये सब हो रहा था तो आपने हमें क्यों नहीं बताया? जिस तरह से हाथों की पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं होती, वैसे भी सभी बच्चे एक जैसे नहीं होते और आप किसी पर बोझ नहीं हैं। आपके साथ कोई ऐसा व्यवहार करे, भले ही आप नौकरी नहीं करती परंतु आज भी आप अपने बेटों से कम आमदनी नहीं पाती। ये बात जेठ जी और भाभी को समझ नहीं होगी। उस दिन तो सब चुपचाप खाना खाकर सो गए, पर अगले दिन पड़ोस की एक बूढ़ी औरत शांति जी से मिलने आई। पहली बार ऐसा हुआ था कि शांति जी की कोई सहेली चौखट के अंदर आई हो। वृद्ध महिला ने राम को कहा, बेटा अगर तुम्हारे घर के कोने में जगह खाली हो तो अपनी माँ को ले जाओ, बेचारी यहाँ बहुत दुख सहती हैं। तुम्हारे पिता के राज में कितना सुख भोगा, आज बेटों के राज में कैसे काम करती हैं। शांति जी की डरी हुई आंखें कोकिला की तरफ देख रही थी। तभी शिवानी बोली, चाची जी हमारी मम्मी को कोई तकलीफ नहीं होगी। अरे पापा जी नहीं है तो क्या हुआ, हमारी मम्मी जी किसी पर बोझ नहीं है। फिर शिवानी ने उस वृद्धा महिला को चाय पानी पिलाकर विदा किया और बड़े आराम से कोकिला से बोली, भाभी मैं आपसे छोटी हूँ, पर मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं करूंगी कि मम्मी जी के साथ गलत व्यवहार हो। किशन राम को बोला, राम अपनी पत्नी को समझाओ, सब देख रहे हैं, ये हमारी माँ का मामला है, हम सुलझा लेंगे। शिवानी को बीच में पड़ने की कोई जरूरत नहीं है। राम बोला, भैया आप भूल रहे हैं, मारने वालों से ज़्यादा अधिकार बचाने वालों का होता है, और ये हमारी माँ होने के साथ साथ शिवानी की सास भी हैं। कोकिला बोली, बड़ी बड़ी बातें करना बड़ा आसान है, तुम दोनों पति पत्नी आराम से मुंबई में रहते हो, घर की परेशानी तो हमें देखनी पड़ती है। सिर्फ किराया लेने से क्या होता है, घर का मेंटेनेंस भी तो हमें ही देखना पड़ता है, और पेंशन घर आकर नहीं मिल जाती, उसके लिए धूप में पोस्ट ऑफिस तक जाना पड़ता है। शिवानी बोली, अच्छा तो आपको इन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा खर्चा और परेशानी हो जाती है। सभी किराएदार ऊपर से दोनों लोगों की बातें सुन रहे थे। कोकिला सबको देखी और फिर बोली, और नहीं तो क्या। शिवानी हाथ जोड़कर सभी किराएदारों से बोली, मैं आप सभी से विनती करती हूँ, अगले महीने से किराया मम्मी जी के अकाउंट में डालिएगा और मम्मी जी की पेंशन भी अब उनके अकाउंट में आएगी। और भाभी आप, आप भी इस घर का किराया अब मम्मी जी को देंगी। और मम्मी जी अब आपको तय करना है कि आप इस घर की मालकिन बनकर यहाँ रहेंगी या फिर हमारे साथ चलेंगी। शांति जी इधर उधर देखने लगी तो शिवानी उनका हाथ पकड़कर बोली, मम्मी जी किसी से घबराने की जरूरत नहीं है, उम्र चाहे जो भी हो, अपना अधिकार जब तक खुद नहीं लेंगे कोई आगे बढ़कर देने नहीं आएगा। आज तक आप सम्मान से जीती आई हैं, क्या आखिरी वक्त में नजरें झुकाकर जीना चाहती हैं? फैसला आपका। कोकिला शांति जी का कसकर हाथ पकड़कर बोली, हाँ मम्मी जी बोलिए ना, बोलती क्यों नहीं है? शांति जी ने अपना हाथ एक झटके में कोकिला से छुड़ाया और एक थप्पड़ लगाते हुए बोली, बड़ी बहू जो भी अधिकार मैंने तुम्हें दिए थे अब मैं तुमसे वापस ले रही हूँ। ये घर, पेंशन के पैसे और किराए के पैसे सब मेरे पति की अर्जित की हुई है, जिस पर बस मेरा अधिकार है। किशन आगे बढ़ते हुए बोला, माँ ये क्या कह रही हैं, इतने सालों तक जो हमने आपकी सेवा की है उसका ये सिला दिया। शांति जी ने दूसरा थप्पड़ बेटे को लगाया और बोली, जब तुम ही नालायक निकले तो तुम्हारी पत्नी से क्या उम्मीद कर सकती हूँ।
सही कहा छोटी बहू ने, उम्र चाहे जो भी हो, अपना अधिकार खुद लेना पड़ता है। उस दिन बहुत हंगामा हुआ। आखिरकार शांति जी ने निर्णय लिया कि वो छोटे बेटे बहू के साथ मुंबई चली जाएंगी। उन्होंने सभी किराएदारों को अपना अकाउंट नंबर दिया और बेटे बहू से कहा, अगर तुम्हें इस घर में रहना है और किराया भी नहीं देना है तो इस घर का मेंटेनेंस तुम्हें करना होगा। आगे कोई झमेला ना हो इसलिए शांति जी ने एक कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में भी लिखवा दी। दो दिन बाद राम अपनी माँ को लेकर मुंबई चला गया। इधर कोकिला जो आज तक ऐसे आराम से रह रही थी, अब उसे बड़े हिसाब से घर चलाना पड़ता था। जब पति से शिकायत करती तो किशन कहता, सब तुम्हारी गलती है, रोज लक्ष्मी जी की पूजा करती हो, पर सास जो लक्ष्मी समान थी उसे तुमने सम्मान नहीं दिया। अब मेरी औकात नहीं कि मैं काम वाली रखूं, अब सारा घर का काम तुम करोगे। उस रोज कोकिला को एहसास हुआ कि उसने क्या किया। सही कहा है किसी ने, अब पछताए क्या होत है जब चिड़िया चुग गई खेत। मित्रों, माता पिता को कभी हल्के में मत ले। अगर वो वृद्धावस्था में हमारी दो बातें सुन लेते हैं तो वो घर की शांति के लिए, वरना जिन्होंने हमें खड़ा होना सिखाया, वक्त पड़ने पर अपनी कमर और हमें भी सीधा कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को LIKE करें और चैनल को SUBSCRIBE करें।